आप सभी का jyotish urja में स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे शनि के राजयोग के बारे में और शनि के दुर्योग के बारे में। देखिए, शनि कर्म प्रधान देवता माने जाते हैं। शनि को माना जाता है कि वो जो कर्म आप करेंगे उसी के अनुसार फल देंगे, इसलिए शनि की भूमिका हमारे मानव जीवन पर बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। राजयोग क्या होता है और दुर्योग क्या होते हैं, सबसे पहले इसे समझ लेते हैं। कुंडली में ग्रहों की ऐसी स्थिति जिससे जीवन में कम प्रयास करके बड़ी सफलता मिले, इसे हम राजयोग कहते हैं। और वहीं कुंडली में ग्रहों की ऐसी स्थिति जहां पर बहुत प्रयासों के बाद भी असफलता मिले, उसे हम दुर्योग कहते हैं। दुर्योग के कारण व्यक्ति की सफलता जो है वो मुश्किल हो जाती है, वहाँ पर स्थायित्व की कमी हो जाती है, समस्याएं पैदा होती हैं, अड़चनें आती हैं, काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। परंतु अगर कुंडली में मजबूत राजयोग हो तो ऐसे में आप कैसे भी स्थिति में हो, कैसे भी काम कर लें, आपको जल्दी से जल्दी सफलता मिल जाती है। शनि कर्म और उसके फल को नियंत्रित करते हैं, इसलिए मानव जीवन में शनि की भूमिका बहुत बड़ी है। शनि को आपके कर्मों का फल देने का आधिपत्य प्राप्त है, इसी वजह से शनि के राजयोग और दुर्योग बहुत ज़्यादा प्रभावी माने जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि शनि का कुंडली में किस तरह से राजयोग आपके जीवन को सफलता की ओर लेकर जा सकता है और शनि का दुर्योग आपके जीवन में असफलताओं की लंबी कतार लेकर आ सकता है। चलिए सबसे पहले जानते हैं इसके दुर्योगों के बारे में कि शनि कब बुरा प्रभाव दे सकता है। अगर आपकी कुंडली में शनि की स्थिति मेष राशि में है तो शनि नीचस्थ अवस्था में माना जाएगा। ऐसे में शनि अच्छा प्रभाव नहीं दे पाएगा, वो बड़ी समस्याएं पैदा कर सकता है। यहाँ पर आपके लिए सिंबॉलिकली ये बताया गया है कि शनि मेष राशि में है। ये राशि आपकी कुंडली में किसी भी घर में हो सकती है। आपको अपनी कुंडली के विश्लेषण के साथ ही इसे देखना होगा कि शनि किस भाव का फल आपको बुरे तरीके से देंगे। यहाँ पर लग्न में विराजमान है शनि, तो यहाँ पर मेष राशि वाले जातकों के लिए हेल्थ के इश्यूज हो सकते हैं, आप लोगों के लिए कोई ना कोई ऐसी दिक्कत हो सकती है जो आपके लग्न से संबंधित हो। तो इसलिए मेष राशि में शनि जब होते हैं तो ये नीचस्थ अवस्था में पाए जाते हैं और आप लोगों के लिए असफलता का कारण बन सकते हैं। शनि के दूसरे दुर्योग की बात करते हैं। अगर आपकी कुंडली में शनि की स्थिति राहु के साथ या मंगल के साथ हो तो ये दुर्योग प्रचंड दुर्योग होगा। ऐसे में कोई दुर्घटना हो सकती है, कोई बीमारी हो सकती है, ये आपकी कुंडली के किसी भी घर में बन सकता है। अगर आप अपनी कुंडली को देख लें, अगर ऐसी कोई स्थिति बनती है तो वहाँ पर आपको उपाय करने की विशेष तौर पर ज़रूरत रहेगी। मंगल के साथ और शनि के साथ जब राहु आते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक प्रचंड दुर्योग बनता है।
तो ऐसी स्थिति में आप लोगों को विशेष तौर पर उपाय की ज़रूरत रहेगी, पाठ पूजा की ज़रूरत रहेगी। आप लोगों को उपाय यहाँ पर शनि का भी, राहु का भी, मंगल का भी कर सकते हैं। आपको किसी विशेषज्ञ की राय लेनी बहुत ज़रूरी है। एक्सीडेंट की संभावनाएँ यहाँ पर बन सकती हैं, कोई बड़ी दुर्घटना की संभावनाएँ बन सकती हैं, कोई बड़े रोग की संभावनाएँ भी बन सकती हैं। तो विशेष तौर पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अगले दुर्योग की बात करते हैं। नंबर तीन पर जो दुर्योग आएगा, जो शनि से बनने वाला दुर्योग होगा। शनि जब अपने ही पिता के घर में आ जाएं, शनि जब अपने ही पिता के साथ आ जाएं, तो इसे घातक दुर्योग बोला जाता है। हालांकि सूर्य जो है वो शनि के पिता माने जाते हैं, पर दोनों में आपस में बहुत बड़ी शत्रुता होने के कारण इसे सर्प योग की संज्ञा दी जाती है। तो इसलिए सूर्य की राशि यानी कि सिंह राशि में जब शनि आते हैं तो इसे अच्छा नहीं माना जाता। और अगर दूसरी तरफ सूर्य और शनि किसी भी राशि में इकट्ठा आ जाएं तो उन्हें भी अच्छा नहीं माना जाता। तो ये दो योग हैं जो सूर्य से बनने वाले हैं और शनि के साथ बनने वाले हैं। इन योगों को हम दुर्योग ही बोलते हैं। ऐसे में भी शनि बहुत अच्छा प्रभाव नहीं दे पाते। अगले योग की तरफ बढ़ते हैं जिसके लिए हमें शनि का उपाय करने की विशेष तौर पर आवश्यकता होती है। ये योग भी बहुत गहरे दुर्योगों में आता है। अगर शनि की स्थिति वृश्चिक राशि में बन रही हो, यानी कि वृश्चिक राशि में शनि हो, तो भी शनि अच्छा प्रभाव नहीं दे पाते और ऐसे में आप लोगों को उपाय करना चाहिए। और दूसरी तरफ अगर शनि चंद्रमा के साथ हो तो भी विष दोष का निर्माण करते हैं। अगर ये स्थिति चंद्रमा और शनि की वृश्चिक राशि में बन रही हो तो और भी ज़्यादा गहरा दुर्योग हो जाता है। तो इन दुर्योगों का आपको विशेष तौर पर उपाय करना होगा। इसे हम विष योग भी कहते हैं। चंद्रमा और शनि जब विष योग बनाते हैं तो ऐसे में बहुत सारी दिक्कतें व्यक्ति को हो सकती हैं, बहुत सारी असफलताएं मिल सकती हैं, स्वास्थ्य को लेकर परेशानियां बढ़ सकती हैं। देखिए, ये स्थितियां तब और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं अगर शनि की ढैया चल रही हो, शनि की साढ़े साती चल रही हो, वहाँ पर ये दिक्कतें और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगी और वहाँ पर आपको उपायों की विशेष तौर पर और भी आवश्यकता रहेगी। तो यहाँ पर आपकी असफलताओं का कारण शनि बन सकता है। इसको आपको समझना पड़ेगा, अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना पड़ेगा और वहाँ पर आप ये समझ सकते हैं कि शनि की महादशा, शनि की अंतर्दशा और शनि की ढैया और साढ़े साती में ये दुर्योग आपको विशेष तौर पर असफलता दे सकते हैं। आप लोग इन असफलताओं से अगर छुटकारा पाना चाहते हैं तो यहाँ पर बताए गए उपाय आप अपना सकते हैं और अपने रोज़ाना के कार्यक्रम में इसे शामिल कर सकते हैं। रोज़ाना अगर आप इन उपायों को अपनाते हैं तो आपकी कुंडली में अगर शनि की स्थिति जन्मकालीन खराब है तो वहाँ पर आपको राहत मिल सकती है। पहला उपाय आप क्या कर सकते हैं, पीपल पर दिया जलाएं। आप अगर रोज़ाना नहीं कर सकते तो शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे आप दिया ज़रूर जलाएं। सरसों के कड़वे तेल का दिया बहुत अच्छा रहता है, इससे शनि प्रसन्न होते हैं। और इसके साथ साथ आप उड़द की दाल का दान कर सकते हैं। गरीब व्यक्ति को आप काले कपड़े का दान कर सकते हैं, काले तवे का दान कर सकते हैं। काली चीज़ों का दान करने से शनि प्रसन्न होते हैं। इसके साथ साथ अगर आप मजदूरों को गुलाब जामुन खिलाएं तो उससे भी शनि की प्रसन्नता को आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इन छोटे छोटे उपायों को अपनाकर आप शनि के दुष्प्रभावों से मुक्ति पा सकते हैं। हैं। आप लोगों के लिए आज मैंने आपको यहाँ पर बताया कि असफलताएं जीवन में शनि की तरफ से कैसे मिलती हैं। अगली वीडियो में हम इसके राजयोगों की बात करेंगे और जानेंगे कि किस व्यक्ति को शनि रंक से राजा और राजा से रंक बना सकता है। चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।